बिहार विधान सभाचुनाव 2020 में इंडिये को बहुमत हांसिल होने के बाद बुद्वार की शाम दिल्ली के बीजेपी मुख्याले पर पार्टी जश्ट मना रही है इस दोरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, ग्रिम मंत्री अमिश्या, रक्षा मंत्री राजनास सिंग, राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नडड़ा, नितिन गड़करी समेत तमाम वरिष्ट नेता भी मौजूद रहें इस दौरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा मैं आज आभार व्यक्त करता हूं महान देश की महान जनता का मैं आज धन्यवाद अरपित करता हूं देश के कोटी-कोटी नागरिकों का धन्यवाद इसलिए नहीं उन्होंने BJP को इतनी बड़ी सफलता दिलाई धन्यव इसलिए कि लोकतंद्र के इस महान पर्व को हम सभी ने मिलकर बहुत उत्सा से मनाया। देश के कोटी कोटी नागरिकों का। धन्यवाद इसलिए नहीं कि उन्होंने चुन्यावों में भार्तिय जन्ता पार्टी को कि इतनी बड़ी सफलता दी। इसके लिए तो वो हकदार है ही। को हम सभी ने मिलकर बहुत उत्सा से मनाया। चुना बले ही कुछ सीटों पर हुआ हो। कुछ शेत्रों में हुआ हो। लेकिन कल सुबह से लेकर देर राज तक पूरे देश की नजरें तीवी पर थी। पीतर पर थी। चुनाव आयोग की वेबसाइट पर थी। लोग कंत्र के परती हम भारतियों की जो आस्था है। उसकी मिथाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। चुनाव नतीजों में हार भीत अपनी जगह है। लेकिन चुनाव की प्रक्रिया हर भारतिय के लिए गवरव का विश्य है। इसलिए पूरे देश को बढ़ाई देता हूँ, कोटी कोटी देश वास्यों का धन्यवाद करता हूँ। इस चुनाव को सफलता पुर्वक, शांती पुर्वक संपन कराने के लिए चुनाव आयोक, देश के सुरक्षा बल और स्थानिय प्रसासन भी, बढ़ाई के पात्र है। कुछ चीजे तो हम डेश में भूल गए हैं। आपको पता होगा, पहले जब चुनाव होते तो दूसरे जिन क्या खबर आती थी हेड्लाइन। इतने बूत लूट लिए गए, इतने बूत में री पोलिंग होगा। आज हेड्लाइन होती है, पहले से इतना परसंटेज पोलिंग बढ़ा। पुरूसों से महलाओं का पोलिंग बढ़ा। पोलिंग बूत से व्यवस्ताओं से लोग यहने पुरानी चीजें बिहार में चुनाव मतला इतने लोग मारे गए, इतने बूत लूट यही खबरे रहती थी। एक भी पोलिंग बूत में री पोलिंग न होना, शांती पुर्ण मतदान होना, और कोरोना के कारण मतदान कम होगा, यह सारी आशंकाओं को जहां जहां चुना हुआ, लोगों ने निरफ्त कर दिया, यही तो देश की ताकत है। कोरोना के इस संकट कान में यह चुनाव कराना आसान नहीं था, लेकिन हमारी लोगतांत्रिक व्यवस्ताएं इतनी ससक्त हैं, पारगर्षी हैं, इस संकट के बीच भी उन्होंने इतना बड़ा चुनाव करा करके दुनिया को भी भारत की ताकत की पहचान कराई हैं। साथियों, इन चुनाव परणामों में भाजपा को, NDA को अपार जन समर्थन मिला है। इसके लिए भारतिये जनता पार्टी के, NDA के लाखों कारकरता भाजपानों को, जितनी बढ़ाई दूतनी कम है। मैं हर कारकरता को, उनके परिवार जनों को, रजपाई से बढ़ाई देता। ये चुनावी नतिजे, भारतिये जनता पार्टी के, हमारे राष्ट्री अध्यक्षन, स्रिमान जेपी नड़ाई जी की कुशलता, और प्रभावी राननीती का भी परणाम है। नड़ाई जी को जितनी बढ़ाई गए। मैं कहूंगा नड़ाई जी आगे बढ़ो, आपके ही हम सब आपके साथ है। नड़ाई जी आगे बढ़ो। नड़ाई जी आगे बढ़ो। नड़ाई जी आगे बढ़ो। भाई जी आगे बढ़ो। लोग सभाज चुनाव में जो नतीजे आये थे। ये उसका और व्यापक विस्तार है। भारतिये जंता पार्टी पूर्व में जीती, मनिपूर में कमल का जंडा फैरा दिया। भारतिये जंता पार्टी सुदूर पस्तिम में, कच्छ के रेगिस्तान में, अबडासा में, गुजरात की सभी की सभी सिते जीत लेगे। भाजपा को उत्त्य प्रदेश मत्य प्रदेश में विजय प्राप्त हुई। और भाजपा को दक्षिड में करनात्र का तेलंगना में भी सफलता बेची। इन दिनों दो केंडर सासी प्रदेशों में भी चुना हुआ। जैसे अभी लड़ाजी बता रहे हैं तो लड़ाग में उसी प्रकार से दीव दमन और सेलवास में भी वहाँ भारतिये जन्ता पार्टी का जैजैकार हो गया। भाजपाही एक मात्र ऐसी राश्ट्रियस्तर की पार्टी है जिसका पर्चम देश के नागरी कोने ही पूरे देश में फैराया है। आप यहां कीजिए कभी हम दो सीट पर थे दो और दो कमरों से पार्टी चला करती थी आज इंदुस्तान के हर कौने में है। हर किसी के दिल में है। आखिर ऐसा क्यों हुआ। कैसे हुआ। इसका उत्तर कई जो नतीज़ा आए हैं उसी में मिल जाता है। साथियों भारत के लोग 21 सदी के भारत के नागरीत बार बार अपना संदेश पस्ट कर रहे हैं। अब सेवा का मोका उसी को मिलेगा जो देश के विकास के लक्ष के साथ इमानदारी से काम करेगा। हर राजनितिक दल से देश के लोगों की यही अपेश्चा है कि देश के लिए काम करो देश के काम से मतलब रखो। कल जो नतीजा है उन्होंने सावित कर दिया है कि आप काम करेंगे तो लोगों से आपको भरपूर आशिरवाद भी मिलेगा। आप खुद को समर्पित करेंगे चोवी सो घंटे देश के विकास के बारे में सोटेंगे कुछ नया करने की शेश्चा करेंगे तो आपको नतीजे भी मिलेंगे। देश की जनता आपकी महनत को देख रही है आपकी तपस्या को देख रही है आपकी नीयत को देख रही है और इसलिए चुनाव के समय बिना क्रिसी भ्रम्मे पड़े जनता जनादन आपको वोट कथिनाई को बीच भी घर से निकल करके देख करके आती है कल के नतीजों में देश की जनता ने फिर ये पैय कर दिया है कि 21 सदी में देश की राजनीत का मुख्याधार सिर्फ और सिर्फ विकास ही होगा साथियों हमारे यहां ये भी कई बार कहा जाता है कि बैंक खाते गैस कनेक्शन घर स्वरोजगार के लिए सुविधाएं अच्छी सड़के अच्छे रेलवे रेलवे श्टेशन बहतर हवाई अड़े नजियों पर बनते आधुनिक फूल इंट्रनेट करेटिविटी ऐसे मुद्दे चुनाओं में एहमियत नहीं रखते हैं सुना होगा अपने जनता ऐसे लोगों को बार बार ये कह रही हैं कि असली मुद्दे यही है देश का विकास, राज्य का विकास आज सबसे बड़ी कसोटी है और आने वाले समय में भी यही चुनाओं का आधार रहने वाला है जो लोग ये नहीं समझ रहें, इस बार भी उनकी जगर क्या हुआ मालूम है न जगर जगर जमानत जबत हो गई है साथ्यों आज देश भारतिये जनता पार्टी पर जो उसने दिखा रहा है एंडिये पर जो उसने दिखा रहा है उसके सबसे बड़ी बज़र यही है कि भाजपाने एंडिये ने देश के विकास को लोगों के विकास को अपना सर्वो परी लक्ष बनाया हुआ है और मैं देश सुनाचियों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ और हम सभी कायर करता हूँ संकल्त उसे बंदे हुई है हम हर वो काम करेंगे जो देश को आगे ले जाए हुई हम हर वो फैसरों लेंगे जो देश हित में हो देश के लोगों के हित में हो साथियों आज भाजपाही देश की एक मात्रा राश्ट्रिय पार्टी है जिसमें गरीब, दली, पीडी, शोशीत, बंचीत अपना प्रतिनीवी को देखते हैं अपना भविश्य देखते हैं आज भाजपाही देख की एक मात्रा राश्ट्रिय पार्टी है जो समाज के हर वर्ग की आवशक्ताओं को समढ़ती है हर शेत्र की आवशक्ताओं को समढ़ती है और उनके लिए काम कर रही है आज भाजपाही एक मात्रा पार्टी है जो राश्ट्रिय आकांग्शाओं के साथ ही हर शेत्र के गवरव को भी उतने ही घर्व के साथ अपने साथ लेकर के चलती है और इसलिए आज देश के नवजवानों को सबसे ज़्यादा बरोसा किसी पर है तो वो बाजपाही दली तो पीरी तो सोशितों की अगर कोई आवाज है तो वो बाजपाही देश के मद्दमवर के सपनों को पूरा करने के लिए देश के मद्दमवर के सपनों को पूरा करने के लिए दिनराथ प्रयाथ अगर कोई कर रहा है तो वो बाजपाही महिलाओं के ससक्सिकर्ण के लिए उनकी गरीमा उनका गवरो सुनिस्षित करने के लिए जिस पार्टी पर भरोसा किया जा रहा है तो वो भाजपा है आर्थिक सुधार हो कृषिक सुधार हो या फिर देश की सुरक्षा शिच्छा की बात हो नई व्यवस्ताओं की बात हो या फिर किसानों स्थ्रमिकों का ही यह भाजपाई है जिस पर देश आज सबसे ज़्यादा बरोसा कर रहा है यह बरोसा भाजपा के लिए मेरे लिए आपके प्रधान सेवक के लिए बहुत बड़ी पूंजी है यह भाजपाई है जिसके लिए लोगों का आशिरवाद और जनता जनाजन का स्मेर निरंतर बढ़ता जा रहा है लोग सबाद चुनाओं में पार्टी ने पहले से और ज्यादा सीटे जीत कर सरकार में अपनी वापस ही की बिहार में तीन बार सरकार में रहने के बाद भाजपा ही एक मात्र पार्टी है जिसकी सीटों में वृद्धी हुई है गुजरात में भाजपा नम्बे के दसक से है और वहाँ भी इन उप्चुनाओं में पार्टी ने सभी सीटे जीच कर दिखाई है बद्धपनेश में भी भाजपा ने सीटे जोड़ी है जबकि वहाँ भी हमारी सरकार इतने वर्षों से सब्ताब है यानि देश के लोग भाजपा को ही बार बार मोका दे रहे हैं भाजपा पर ही सबसे जादा विश्वास कर रहे हैं सांध्यों भाजपा की सफलता के पीशे उसका गवनन्स मोडल है जब लोग गवनन्स के बारे में सोचते हैं तो भाजपा के बारे में भी सोचते हैं भाजपा सरकारों की पहतान ही गुड़ गवनन से कैसे सित्यां बदल जाती है बड़ी से बड़ी आपदाओं का सामना करने में इसे मदद मिलती है और यह हमने कॉरोना के इसकाल में भी देखा है जब कॉरोना आया तो यह संकर कितना बड़ा है इसका अंदाजा बड़े-बड़े एक्सपर्ट और बैगिनानिक भी नहीं लगा पाई दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसे कॉरोना ने प्रभाविश न किया हो लेकिन कॉरोना के खिलाब जैसी लड़ाई भारत ने लड़ी वैसी संभाव तहां कहीं नहीं लड़ी गई जनता कर्भ्यू से लेकर अभी तक जिस तरह इस महामारी का मुकाबला किया गया इन चुनाव नतीजों ने उसे भी अपना समर्थन दिया कोरोना काल में गरीब को राशन से लेकर रोजगार तक के लिए जिस सर पर भारत में प्रयास हुए यह उसका समर्थन दिया कोरोना काल में बचाया गया एक एक जीवन भारत की सफलता की कहानी साथियों मुझे पता है आप लोग और खास करके मीडिया के साथ ही बार बार सोच रहे हूंगे कि मुझी यह लंबा लंबा बोल रहा है लेकिन बिहार पर भी तो कुछ बोलूं बिहार पर भी जड़ा विस्तार से बात करूं बिहार तो सबसे खास है अगर आज आप मुझे बिहार के चुनाव नतीजों के बारे में पूछेंगे तो मेरा जवाब भी जनता के जनादेश की तरफ जैसे बिहार की जनता ने जनादेश दिया है जितना साफ सुफरा जनादेश दिया है मेरा जवाब भी उतना ही साफ है और मेरा जवाब है चुनाव जीतने का एक ही रहा से है सबका साफ सबका विकाद सबका विश्वाब इस मंत्र की जीत हुई है बिहार में विकाद के कारियों की जीत हुई है बिहार में सच जीता है बिहार में विश्वाब जीता है बिहार का यूव जीता है बिहार के माताए बहने बेटिया जीती है बिहार का गरीब जीता है बिहार का किसान जीता है ये बिहार के अकांचाओ की जीत है ये बिहार के गवरव की जीत है ये दिखाता है कि बिहार के जन जन में एंडिये के परफॉर्मंस और बविश की संभावनाओं के प्रती कितना विश्वात है मैं बिहार के अपने भाईयों और बेहनों को से उनसे कहूंगा आपने एक बार फिर सिद्ध किया है कि बिहार क्यों क्यों लोग संत्र की जमीन कहा जाता है आपने फिर सिद्ध किया है कि बाकई बिहार वासी पार्खी भी है और जादुरुग भी है आत्म निर्वर बिहार के जिस संकल्प के लिए आपने जो अपार प्यार दिया है उससे भी मैं और हमारी पूरी टीम अभी भूत है हम सभी भाजबा के कायर करता नितीजी के नेत्रुटों में एंडिये के कायर करता हर बिहार वासी के साथ इस संकल्प को सिद्ध करने में कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे और साथियों मैं कल से टीवी पर देख रहा हूं अख़बारों में चर्चा है साइलेंट वोटर साइलेंट वोटर अब उनकी गुंज सुनाने लगी है बीजेपी के पास साइलेंट वोटर का एक ऐसा वर्ग है जो उसे बार बार वोट दे रहा है निरंतर वोट दे रहा है यह साइलेंट वोटर है देश की माताएं बहने महिलाएं देश की नारी शक्ति ग्रामेड इलाकों से लेकर शहरी इलाकों तक महिला वोटर ही भाजपा की सबसे बड़ी साइलेंट वोटर का समो बन गया है आखर ऐसा क्यों है क्योंकि यह भाजपाई है जिसके सांसन में महिलाओं को सम्मान भी मिलता है और सुरक्षा भी मिलती है बैंक एकाउंट से लेकर बैंक लोन तक गरबावस्ता के दौरान मुक्त जांच से लेकर छे महने के अवकाज सक्ष रसोई को धुएं से मुक्त करना हो या फिर सौचालयों का निर्माण एक रुपिये में सेनिटरी पैड की सुविदा हो या हर गर बिचली पहुँचाना हो या फिर हर गर जल के लिए अभियान हो ये बीजेपी ही है जो भारत की महिलाओं के जीवन सर को सुधार दे के लिए उम्र के हर पड़ाव को देखते हुए विशेश प्रयास कर रही है को तक हर बार अपना असने दिखाती है अपना आशिर्वात देती है मैं इसने इस आशिर्वात के लिए सभी माताओं बहनों बेटियों को आदर पुर्वग नमन करता हुए साथ्यों 21 सदी का भारत एक नए मिजाज का भारत है न हमें आपदाएं रोग सकती है और नहीं बड़ी बड़ी चुनोतियां मैं एक नए भारत के हुदे को देख रहा हूँ एक ऐसा भारत जो आत्मविस्ता से भरा हुआ है जो अपने सामर्श को पहचानता है जो अपने लश्चों के प्रती सकेज भी है गंबीर भी है ये बात हमने इस कोरोना काल में भी देखी है जब दुनिया के अने देश खंब गए थे हमारे देश ने नई नीतियां भी बनाई नए निर्णे भी लिए ख्रिसी छेत्र में लिए गए अई किहां सिख सुधार हुए वो भी कोरोना काल में अई किहां सिख्षा नितियां भी कोरोना काल में देश के सभी गाओं को ब्राट्बेंड से जोडने का अभ्यान शुरू हुआ वो भी कोरोना काल में नेशनल डिजिटल हेल्प विशन शुरू हुआ वो भी कोरोना काल में गाओं की जमीन और गर के लिए प्रोपर्टी कार देने वाली स्कीम स्वामित्व योजना ये भी तो करोना काल में शुरू हुई पिछले साथ आठ महिने करोना की मुश्किलों के बावजूद हम भारत के लोग देश के लिए जीज जान से जुटे रहें देश को आगे अमर्थ आत्म निर्भर भारत का संकल पर भी पूरा करके रहेगा कि साथ्यों कि भारत के लोगतंत्र में जगर जगर पर पर परिपक्वता के दर्शन होते हैं कि हमारा लोग तंत्र हर्पल नए आयमों को चुमता है नए संभावनों को खोचता है पलता है फुलता है खिलता है यह हमारे लोग तंत्र के विश्यष्ता है भारत के युवापीड़ी लोग तंत्र के प्रति सच्ची निश्चा और सद्धा रखती है। मजबूत लोग तंत्र में ही देश के नवजवान को अउसन रज़राते हैं और अपने अधिकारों की रक्षा के प्रति वो ज्यादा आस्वस्त रहता है। लेकिन दुर्भाग्य से कश्मीर से कन्या कुमारी तक परिवारवादी पर्टियों परिवार की पर्टियों इसका जो जान नजर आ रहा है। जरा नजर कीजिए कश्मीर से कन्या कुमारी तक फैमिली पर्टियों यह पार्टियों का जान लोग तंत्र के लिए खत्रा बनता जा रहा है। और यह बात देश का युवा बली भाती जानता है। परिवार की पार्टियों या परिवारवादी पार्टियों लोग तंत्र के लिए सब से बड़ा खत्रा है। दुर्भाग्य से देश की एक राष्ट्पेस्वर की पार्टियों अनेक दसकों देश में नेत्रुत्व करने वाली पार्टियों वो भी एक परिवार के चुंगाल नफस गई परिवार की पार्टियों बनके रह गई है। ऐसे में भार्टिये जन्ता पार्टि का दाईत्व और बढ़ जाता है। हमें अपनी पार्टि में बीतर के लोग संत्र को मजबूत बनाए रखना है। हमें अपनी पार्टि को जीवंत लोग संत्र का जीता जाकता उदान बनाना है। और तभी तो देश का प्रधान मंत्री मंच्र कह सकता है नद्या जी आगे बढ़ो हम तुम्हारे यहीं तो पार्टी के लोग संत्र की ताकत है पार्टी हर कायर करता और हर नागरिक के लिए आउसरों का एक बहत्री मंच बने जहां प्रतिभा के साथ नय हो और परिश्रम को पुरस्कार मिले मैं देश के युवाओं को जिनके दिल में राट्रहित सर्वोपरी है जिन में लोग संत्र के लिए प्रतिभतता है ऐसे युवाओं को निमंत्रित करता है देश के युवाओं से मेरा आवार है वो आगे आएं और बीजेपी के माध्यम से देश की सेवा में जुड़ जाएं अपने सपनों को सागार करने के लिए अपने संक्रकों को सिद्ध करने के लिए कमल को हाथ में लेकर चल पड़े चरहिवेटी चरहिवेटी का मंत्र लेकर के चल पड़े साथियों देश में हो रहे हैं इन प्रयासों के बीच भाजबा का कार करता होने के नाते में भाजबा के अपने कार करते आसाथियों की मैनत देख कर भी मन भाग ठुश होता है प्रसंद होता है आज भाजबा का विस्तार हो रहा है इसकी वज़ा भाजबा के प्रप्ते कारकरता का तब प्यार और तपस्या है और सफ़ता के इंशनों में हमें यह याद रखना है कि हमारा दाइत्वा भारत के जन जन के प्रती है जीत का उनमाद नहीं हार का अवसाद नहीं यही हमारी परिपाटी रही है और यही हमारी पर्टी के विकात का मंत्र रहा है देश का आशिर्वाद हमारे साथ है इस आशिर्वाद को हमें अपना दाइस्वप पूरा करके निभाना यह हमारी जिम्यवारी है राष्ट निर्मान का आत्म निर्भर भारत के निर्मान का हमारा मिशन अनवरत जारी है समाज में अंतिम पाइदान पर बैठे बैठी के जीवन को हम कैसे आगे बढ़ाए हमारे प्रयाथ इसी एक निष्ट लक्ष के लिए होने चाहिए साथियों जो लोग लोग तंत्रिक तरीके से हमारा मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं हमें चुनोती नहीं दे पा रहे हैं ऐसे कुछ लोगों ने रास्ता अपनाया है भारत के कार करताओं के हच्चा करने का देश के कुछ हिस्सों में उनको लगता है कि भारती जनता पार्टी के कार करताओं को मौत के घाट उतार करके भी अपने मन्सुबे पूरे कर लेंगे मैं उन सबसे आगर पुर्वक समझाने का प्रयास भी करता हूं मुझे चेतामनी देने की जरूत नहीं है क्योंकि वो काम जनता जनागन करेगी चुनाव आते हैं जाते हैं जए प्राइजे होता रहता है कभी ये बैठेगा कभी वो बैठेगा लेकिन ये मौत का खेल लोग तंत्र में कभी नहीं चल सकता है और मौत का खेल खेल करके कोई मत नहीं पा सकता है ये जरा दिवार पर लिखे हुए शब्द पढ़ लेना और इसले मेरे साथियों हम लोग तंत्र को समठ बीचा है देश ने हम पर जो भरोसा रखा है उस भरेशों को पूर्ण करने के लिए हम प्रतिबत हैं हमारी तरब से हमारे इरादों पर कोई शक्र नहीं कर सकता है हमारे प्रयासों के प्रति कभी कोई निराश नहीं होता है हम प्रयास करते रहेंगे अभिरभ करते रहेंगे जनता जनारदन के लिए करेंगे माभारतिक एक एक संतान के लिए करेंगे और यह जो चुनाओं में आशिरवाद मिलते हैं यह आशिरवाद हमें अधीक काम करने की तांकत देते हैं अधीक काम करने की उर्जा देते हैं अधीक काम करने की प्रेना देते हैं और उसी आशिरवाद को लेकर के मैं जन्ता जनादन के चर्णों में अपना शीष जुका करके उनके सपनों को फुरा करने के लिए फ्रयास में कोई कमी नहीं रखेंगे ये विश्वाद दिलाना चाहता हूं मैं फिर एक बार देश के सभी मतदा होता हूं को और मैं भारती जन्ता पार्टी को भी धन्यवाद करता हूं क्योंकि हमारे नड़्डा जी ने इस कारकम को विजय उत्षव के बजाए धन्यवाद का कारकम बनाया इसलिए मैं विशेश्व से बजाई देता हूं क्योंकि हम जन्ता जनारां के रणी है इसलिए हम उनका भीत्रा धन्यवाद करें उत्रा कम है साथ्यों दिपावली एक प्रकार से दर्वाजय पर रस्तक देही रखी खुब जुन्दाम से मनाईए अपना ध्यान रखिये और अपनों का भी ध्यान रखिये कोरोना से भी सतर्क रहिए और एक बार हम भाज़पा वाले शिर्फ करें ता नहीं देश का हर व्यक्ति करें और एक दिवाली के लिए नहीं आने वाले हर समय के लिए अब हमारा मंत्र है भोकल फॉर वोकल फॉर वोकल फॉर वोकल फॉर वोकल फॉर वोकल फॉर यह गुंजना चाहिए हमें लोकल सिजों पर हमारे लोगों का जिसमें पसीना है जिसमें हमारे देश की मिट्टी की सुगंद है जिसमें हमारे देश के नवजवान की टालेंट है जिसमें हमारे देश के उजवल भविश्य के सपने हैं ऐसी हर भारत में बनी हुई चीज इस पर हम आगरे ही बनें लोकल के लिए आगरे ही बने है देखिए देश में दुनिया के कोई देश कोई हमें दवा नहीं पाएगा दोस्तों मान के चलिए मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की हारत माता की